तो आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि मैं हर रोज अपनी तवचा को स्वस्त और सुन्दर बनाए रखने के लिए क्या करती हूँ ये तीनों क्लेंजिंग, टोनिंग और मॉइस्टराइजिंग मेरी तवचा के लिए बेहत ज़रूरी है और मैं ऐसा हर रोज करती हूँ बिना किसी बहाने के पहला स्टेप है, रोजाना सबसे पहले अपनी तवचा को साफ करें इससे ये सुनिश्चित होता है कि आपकी तवचा पर जमी धूल और गंदगी साफ हो गई है इसके लिए मैं लाकमे के स्किन ग्लॉस रेंज का फेशल फोम इस्तमाल करती हूँ ये एक साफ लिक्विड है जो हलके गाढ़े फोम में परवरित हो जाता है जो बहुत प्रभावी धंग से तवचा की गंदगी को साफ करता है और तवचा को रूखा भी नहीं होने देता ये प्रड़क्ट मुझे अपना मेकप हटाने में भी मदद करता है दूसरा स्टेप है टोनर का प्रयोग करना बहुत सी महिलाएं इस स्टेप को छोड़ देती हैं उन्हें पता नहीं होता कि रोजाना टोनर का इस्तमाल कई तरह से फाइदेमंद है ये आपकी तवचा को टाइट रखता है, रोमचिदरों के आकार को कम करता है और तवचा पर बचीवी गंदी को भी साफ करता है मैं लाक में आपसिल्यू टोनर इस्तमाल करती हूँ सीधे चेहरे पर स्प्रे करें या इसकी थोड़ी सी मातरा रूई के टुकडे पर डाल कर पूरे चेहरे पर लगाएं आकरी और सबसे महत्वपूर्ण स्टेप है मॉइस्टराइज करना लाइट टेक्स्चरड मॉइस्टराइजर दिन में लगाएं और नरिशिंग क्रीम रात में लगाएं मैं इस्तमाल करती हूँ लाक में आपसिल्यूट स्किन ग्लॉस रेंट जेल क्रेम बहुत ही हलका मॉइस्टराइजर है जो बहुत आसानी से आपकी तवचा में अब्जॉब हो जाता है और पूरे दिन आपकी तवचा को नम बनाए रखता है और साथ ही मैं हमेशा पूरे दिन लिब बाम लगाए रखती हूँ और रात में सोने से पहले भी लगाती हूँ जिससे मेरे होंट भी मेरे चेहरे की तरह नम रहते हैं तो ये है मेरा डेली रूटीन जो मेरी तवचा को बहतरीन बनाने में मेरी मदद करता है और वो भी बिना ज्यादा मेहनत के अधिक जानकारी के लिए उपर बने आई पर क्लिक करें